नमस्ते, इंग्लिश के पाच्वे लेक्चर में आपका स्वागत है इस लेक्चर में हम एडजेक्टिव्स यानि विशेशनों के बारे में पढ़ेंगे याद कीजे के पाट्स ओफ स्पीच वाले लेक्चर में हमने विशेशन का एक परेचाई दिया था तो चलिए सबसे पहले वो देखते हैं तो जैसा कि हमने पहले देखा था एडजेक्टिव्स या विशेशन एक संग्या या एक सर्वनाम का वर्णग करने वाला शब्द है और हमने पहले बहुत सारे उधारन भी देखे थे विशेशन के तो चलिए आज हम Viciousation की कुछ Viciousता है जानते हैं तो आज हम देखेंगे Types of Adjectives यानि Viciousation के प्रकार तो जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है Viciousation के 5 प्रकार होते हैं तो चलिए एक एक करके हर प्रकार के बारे में हम जानते हैं तो सबसे पहले हम देखेंगे Adjectives of Quality यानि गुणवाचक Viciousation तो Adjectives of Quality को Qualitative Adjectives भी कहा जाता है तो चलिए हम इसे उधारण से समझने की कोशिश करते हैं Mumbai is a Large City यानि Mumbai ये काफी बड़ा चाहिए लाज यानि बहुत बड़ा या काफी बड़ा तो लाज शब्द हमें City के कुछ गुणों के बारे में बता रहा है कैसी City? Large City ज्यान दीजे के City यानि शेहर तो लाज शब्द हमें एक Noun जो की City है उसकी गुणों के बारे में कुछ बता रहा है वैसे ही This is a Leather Jacket यानि ये एक चमडे का Jacket है तो यहाँ पे भी Jacket एक Noun है और Leather शब्द हमें उसके कुछ गुणों के बारे में बता रहा है कैसा Jacket? Leather Jacket ठीक वैसे ही Rose is a Fragrant Flower यानि गुलाब काफी खुश्बूदार पूल है अब यहाँ पे Fragrant यानि खुश्बूदार वो हमें Flower के बारे में कुछ बता रहा है और Flower यहाँ पे भी एक Noun है तो Large, Leather और Fragrant ये ऐसे शब्द है जो हमें एक Noun के कुछ गुणों के बारे में कुछ बताते तो इसलिए इन्हें गुणवाचक विशेशन या Qualitative Adjectives कहा जाता है मेरे कहाँ से आप समझ गे होंगे कि Qualitative Adjectives यानि क्या तो Qualitative Adjectives की वज़े से एक भाशा निखर जाती है अगर Qualitative Adjectives ना होते तो कोई भाशा काफी फीकी होते तो मेरे हिसाब से तो Qualitative Adjectives का किसी भी भाशा में बहुत ही ज्यादा महज़र होता है तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं अब हुम देखेंगे Adjectives of Quantity यानि परिमाण वाचक विशेशन इनके बारे में पढ़ने से पहले यह काफी आवश्यक है कि हम Measurable और Countable Nouns के बीच का अंतर समझ ले तो Measurable Nouns वो होते हैं जिने हम गिन नहीं सकते हैं लेकिन नाप सकते हैं तो उसके कुछ उधारण दिये है राइस यानि चावल तो हम उसे नापते हैं जैसे एक किलो चावल, दो किलो चावल वैसे ही मिल्क यानि दूद हम कहते हैं एक लीटर दूद या आदा लीटर दूद अब मिल्क और चावल, मिल्क और राइस इनको हम गिन नहीं सकते हैं हम यह नहीं बोलते हैं एक दूद्ध दूद्ध या एक चाबल दो चाबल हम हमेशा इन्हें नापते हैं और countable norms वो होते हैं जिन्हें हम गिन सकते हैं तो उसके कुछ उधारण दिया है strawberries हम अक्सर कहते हैं एक dozen strawberries अब dozen यानी 12 तो dozen का मतलब है कि हम उसकी गिन्ती कर रहे हैं कितनी strawberries 12 strawberries वैसे ही chairs यानी कुल्सिया हम बोलते हैं 5 chairs या 6 chairs तो हम गिन्ते हैं अब strawberries और chairs को हम नापते नहीं strawberries के case में हम उनको नाप भी सकते हैं लेकिन आम तोर पर हम उन्हें गित्ते हैं तो अब शायद आपको measurable और countable norms के बीच का अंतर समझ में आगे होगा तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं तो अब हम देखेंगे कि quantitative additives क्या होता है आपको मैंने हिंदी शव्द बताया quantitative additives यानी परिमान वाचक विशेशन तो अब आप शायद समझ के होंगे कि यह ऐसे विशेशन है जिससे हमें किसी चीज का परिमान पता चलता है तो चलिए इसके कुछ उधारण देखते हैं he ate some food. अब पूर यहाल इक ऐसी चीज है जिससे हम नाप सकते हैं गिन नहीं सकते है और some food यानी कुछ पूर तो उसने कुछ खाना खाया अब सम यानि कुछ, एक ऐसा शब्द है, जिससे हमें पता चल रहा है कि पूर कितनी मातरा हमें मौझूद है, तो कुछ खाना, तो सम एक ऐसा शब्द है जो हमें पूर की मातरा के बारे में कुछ बता रहा है, वैसे ही there has been sufficient rain this year, अब rain वापस एक नाउन है और एक ऐसा नाउन है जिसे हम इंग नहीं सकते, नाप सकते हैं, और sufficient यानि जितना चाहिए था उतना, यानि जितनी बारिष चाहिए थी उतनी बारिष हो गई इसना, तो sufficient है कैसा शब्द है, जो वापस हमें बारिष की मातरा के बारे में कुछ बता रहा है, बारिष कितनी मातरा में मौझू तो इसलिए sufficient भी एक ऐसा शब्द है जो हमें rain की मात्रा के बारे में कुछ बता रहा है और वैसे ही he lost all his energy यानि उसने अपनी सारी शक्ती खो दी अब यहां all एक ऐसा शब्द है जो हमें शक्ती के बारे में कुछ बता रहा है या अगर ज्यादा विशेश ताम में जाओ तो श होंगे कि quantitative adjectives क्या होते हैं वे ऐसे जब दोते हैं जो हमें किसी noun जिसे हम नाप सकते हैं उसकी मात्रा के बारे में थोड़ी जानकारी दे रहा है अब हम देखते हैं adjectives of number यानि संख्या वाचक विशेश तो adjectives of number qualify countable nouns and pronouns इसका अर्थ है कि adjectives of number हमें एक ऐसे noun या pronoun की जानकारी देता है जिसे हम गिन सकते हैं देखिए यहाँ पर हम गिन सकते हैं नाप नहीं सकते हैं और quantitative adjectives में हमने कहा था कि वे हमें ऐसे noun या pronoun की जानकारी देते हैं जिने हम नाप सकते हैं तो यह काफी important महत्वपूर्ण अंतर है जिसे आपको यार रखना चाहिए, तो चलिए अब numeral adjectives के थोड़े उदारण देखते हैं, तो पहला उदारण है three houses, यानी तीन घर, अब यहाँ पे three एक quantitative numeral adjectives है, क्यों, क्योंकि वो घरों के बारे में कुछ बता रहा है, कितने घर, तीन घर, वैसे ही some toys, यानी कुछ खिलों, अब some, शब्द हमने पहले भी देखा है, he ate some food, वहाँ तो हमने कहा था कि some एक परिमान वाजक विशेशन है, quantitative adjective है, लेकिन यहाँ मैंने numeral adjectives के उदारणों में some को रखा है, क्यों, क्योंकि some यहाँ पे खिलों के बारे में तुछ बता रहा है, और खिलों को हम गिन सकते हैं, नाप नहीं सक तो वो शब्द क्या है, उससे फरक नहीं पड़ता, वो शब्द किस नाउन के बारे में हमें बता रहा है, उससे फरक पड़ता है, तो पहले some हमें फूर के बारे में कुछ बता रहा था, वैसलिए वह एक quantitative adjective था, और यहाँ some हमें खिलों के बारे में कुछ बता रहा है, इस चलिए अब हम एक एक प्रकार को ध्यान से दिखते हैं, सबसे पहले definite adjective of number, definite numeral adjectives वे होते हैं, जो एक exact number का बोथ करते हैं, exact number यानि क्या, 1, 2, 3, या 1, 2, 3, वगेरा वगेरा, वैसे ही उसमें roman numbers भी आ जाते हैं, जैसे 1st, 2nd, 3rd, या पहला, दूसरा, तीसरा वगेरा वगेरा, तो चलिए इसके कुछ उधारन देखते हैं, the hand has 5 fingers, यानि हाथ में 5 उंगलिया होती है, अब यहाँ पे 5 शब्द से हमें पता चल रहा है कि हाथ में कितनी उंगलिया होती है, तो 5 हमें उंगलियों की संख्या की पूरी तरह से जानकारी दे रहा है, इसलिए यह हुआ एक definite num दुमरल पटेक्टर, वैसे ही, सर्दार वल्लबबाई पतेल was the first Home Minister of India. यहाँ फर्स्च शब्द भी Home Minister की पूरी तरह से जानकारी दे रहा है, यानि कान से Home Minister पहले Home Minister? सर्दार वल्लंभाई पटिल भारत के पहले ग्रह मंत्री तो कौनसे ग्रह मंत्री पहले ग्रह मंत्री तो इसलिए यहाँ भी हुआ एक definite numeral adjective तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं अब हम देखते हैं indefinite adjectives of number तो शायद आप शब्ट से ही समझ गये होंगे कि यहाँ वे adjectives हैं जिनसे एक exact number का बोध नहीं होता तो जैसा कि यहाँ लिखा है adjectives which do not denote an exact number यानि वे adjectives जिनसे एक exact number का बोध नहीं होता तो चलिए इसके कुछ उधारण देखते हैं there are no pictures in this book यानि इस किताब में कोई pictures नहीं है pictures यानि चित्र तो अब आप सोच रहोंगे इससे भी हमें exact number के पारे में पता चल रहे हैं कि कितने pictures zero pictures या एक भी picture में है लेकिन यहाँ अगर लिखा होता zero pictures तो zero एक definite numeral adjective होता लेकिन नो एक number नहीं है नो एक English का शब्द है तो इसलिए वो हुआ एक indefinite numeral adjective वैसे ही he ate all the cookies अब यहाँ पे cookies एक ऐसा noun है जिसे हम गिन सकते हैं और all the cookies यानि सारी cookies यानि वो सारी cookies था गया अब यहाँ पर हमें cookies की संख्या पता नहीं चल रहे हैं लेकिन संख्या के बारे में सारी cookies था लिए सारी cookies तो इसलिए all हुआ एक indefinite numeral adjective अब हम numeral adjectives के तीसरे प्रकार की और चलते हैं जिसे हम कहते हैं distributive numeral adjectives तो जैसा कि यहाँ पे लिखा है distributive numeral adjectives are adjectives which refer to each one of a number अब इस वाकिया को ध्यान से समझिए each one of a number यानि अगर मेरे पास 10 pens है और मैं एक ऐसा शब्द बोलता हूँ जिससे आपको पता चलता है कि मैं हर एक pen की बात कर रहा हूँ तो उस शब्द को मैं कहूँगा distributive numeral adjective अगर मेरे पास कितनी pens है वो आपको नहीं पता फिर भी मैं एक ऐसा शब्द बोलता हूँ जिससे आपको पता चलता है कि जितनी भी है मैं हर एक pen की बात कर रहा हूँ तो वापस वो हो जाएगा distributive numeral adjective तो इसके कुछ उधारन दिये है each boy will play यानी हर एक लड़का खेलेगा यहां ममी यह नहीं पता कितने लड़के हैं लेकिन each शब्द से मैं हर एक लड़के की बात कर रहा हूँ तो इसलिए each हो गया एक distributive numeral adjective वैसी either pen will do यानी कोई भी pen चलेगी तो अब यहां भी मेरेको नहीं पता कितनी pen से लेकिन either से मैं हर एक pen की बात कर रहा हूँ कोई भी pen चलेगी तो इसलिए either भी हुआ एक distributive numeral adjective और वैसे ही neither statement is true यानी कोई भी वाक्य सही नहीं है यानी neither यानी कोई भी नहीं तो अब यहां भी मेरेको नहीं पता कितने वाक्या है लेकिन neither से मैं बोल रहा हूँ कि जितने भी वाक्या है एक भी सही नहीं है यानी मैं हर एक वाक्या की बात कर रहा हूँ और बोल रहा हूँ कि एक भी सही नहीं है तो इसलिए neither भी हुआ एक distributed numeral adjective तो चलिए बागे बढ़ते हैं अब यह चीज मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ लेकिन चलिए फिर से एक बार इसकी चर्चा कर लेते हैं same word used as a quantitative as well as a numeral adjective तो यहाँ पे यहाँ दिखा है some water यारी थोड़ा पानी अब यहाँ water एक ऐसा noun है इसे हम नाप सकते हैं गिन नहीं सकते हैं तो इसलिए some हो गया एक quantitative adjective और यहाँ पे लिखा है some cookies यानी कुछ biscuits इसलिए some हो गया एक numeral adjective तो यहाँ पे शब्द सेम है सम लेकिन एक जगा पे हूँ quantitative adjective है और एक जगा पे numeral adjective हुए तो आपको ध्यान देना चाहिए कि जो noun जिसकी बारे में हमें जानकारी मिल रही है वो noun को हम नाप सकते हैं कि गिन सकते हैं और उसी सा आपको पता चलेगा कि adjective quantitative है कि numeral है तो चलिए आप आगे बढ़ते हैं अब हम देखेंगे demonstrative adjectives demonstrative adjectives point out which person or thing is meant यानि आसान भाषा में कहूँ तो demonstrative adjectives वे adjectives है जो किसी noun की तरफ इशारा करते हैं यानि हमें पता चल रहा है कि किसी noun की तरफ इशारा हो रहा है इन शब्दों की वज़े से तो इसके कुछ उधारन देखते हैं यहाँ स्क्रीन पर आपको एक bookshelf दिख रहा है अब मैंने एक book की तरफ इशारा किया है और कहा है this is my book यानि ये मेरी किताब है तो this यानि ये अब ये एक ऐसा शब्द है जिससे आपको पता चल रहा है कि किसी book की तरफ इशारा हो रहा है इसलिए ये हुआ एक demonstrative adjective वैसे यहाँ आपको स्क्रीन पर तीन लड़के दिख रहे हैं और मैंने एक की तरफ इशारा किया है और कहा है यानि वो लड़का सबसे शैतान है तो अब यहाँ भी that यानि वो एक ऐसा शब्द है जिससे आपको पता चल रहा है कि किसी की तरफ इशारा हो रहा है तो इसलिए ये भी that भी हुआ एक demonstrative adjective अभी हाँ स्क्रीन पर कुछ और शब्द दिये हुए है जिनने हम demonstrative adjective उसकी category में डालते हैं तो पहला उधारण है धोस यानि वो सब तो धोस आर मैं friends यानि वो सब मेरे दोस्त है वैसे ही these यानि ये सब these are my relatives यानि ये सब मेरे रिष्टेदार है और आखरी उधारण है सच अब ये थोड़ा confusing होता है इसलिए मैंने ये उधारण दिया है don't be in such a hurry यानि इतनी घाई मत करो तो सच एक ऐसा शब्द है जो किसी के बरताओं की तरफ इशारा कर रहा है यहाँ पर बरताओं कैसा है वो बंदा काफी घाई कर रहा है और उस बरताओं की तरफ हम इशारा करते हैं तो इसलिए ये सच शब्द का प्रयोग करते हैं तो इसलिए सच हुआ एक demonstrative adjective तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं अब हम adjectives का आखरी प्रकार देखेंगे जो है interrogative adjectives यानी प्रश्णवाचक विशेशन तो interrogative adjectives सबसे आसान प्रकार होता है अगर आपको exam लिखती हो तो इसमें सिर्फ तेन शब्द होते है और यह जब ही किसी noun के पहले आते है तो आप आख बंद करके बोल सकते हो कि यह interrogative adjective का ही कुझा रहा है तो यहाँ भी तीन उधारण दिये है तो फिर भी उससे हमें पता चल रहा है कि खिलोने की बात हो रहा है तो यहाँ पर भूज हो गया एक interrogative adjective वैसे ही which way shall we go यानि हम कौन से रास्ते जाएंगे तो which से वापस हमें रास्ते की बात हो रही ही यह पता चल रहा है और what time is it यानि समय क्या हुआ तो what शब से वापस time की बात हो रही है तो जो शब से किसी noun के बारे में कुछ चीज़े पूछी जाती है और आम तोर पर जो noun के पहले आते है वो interrogative adjectives होते है तो आज हमने adjectives के बारे में तो सीख लिया अब जैसे कि हमारी हर कक्षा में हम थोड़ी मिसलीनियस यानि थोड़ी विविदवाते करते हैं जो आपको रोज की बातचीत में काम आएगी तो आज के lecture में हम सीखेंगे common greetings यागी आम शुदकामनाय तो मैंने आपको स्क्रीन पे थोड़ी आम शुदकामनाय लिखी हुई है उनके हिंदी के साथ तो एक बार आप इन्हें देख लीजिए पहले पास तो आपको पता होंगे good morning, good afternoon, good evening, good night और happy birthday ये तो आम तोर पर हम इस्तमाल किया करते हैं बाकी के शायर आपको ना पता तो उसके बाद है congratulations यानि बधाई तो जब किसी ने कुछ अच्छा काम किया हो या किसी के साथ कुछ अच्छा हुआ हो तो हम उसे बधाई देते हैं तो अंग्रेजी में कहते congratulations तो आपका मित्र अगर क्लास में first है तो आप उसे बोलते हो congratulations फिर happy journey यानि शुब याक्रा शुब याक्रा तो अगर कोई घूमने जा रहा हो या किसी काम से कहीं जा रहा हो तो आप उसे बोलते हैं शुब याक्रा यानि happy journey फिर get well soon यानि जल्दी ठीक हो जाओ तो यह कोई बिमार वो उसे कहा जाता है take care यानि ध्यान रखना या आम तोर पर हम अपने दोस्तों को कहते रहते हैं see you soon यानि जल्दी फिर मिलेंगे तो यहाँ पर भी कोई अगर दूर जा रहा हो आपस तो उसे आप बोलते हैं हम लोग वापस मिलेंगे उसके लिए इंग्रेजी में कहते है see you soon फिर good luck best of luck all the best यह आम शुपकामना है जो आम तोर पर हम exam के पहले लोगों को बताते और welcome यानि स्वागत तो कोई महमान आपके घर पे आये हो तो उसका स्वागत करने के लिए आप अकसर बोलते है welcome आपने देखा होगा कि लोगों के घर के बाहर जो मैट रखी रहती है उसके भी काफी बार welcome लिखा होते हैं जिसका आतोता है स्वागत तो आज का lecture तो हो गया अब हम पिछले lecture में आपको exam दी थी उसके solutions discuss करेंगे तो पिछले lecture में मैंने आपको 7 शब्द दिये थे और कहा था कि इनके singular लिखो यानि इनके एक वचन लिखो और मैंने उमीद की थी कि पिछले lecture में singular से plural बनाने के जो नियम हमने discuss किये थे उसको आपने इस्तमाल किये हो होंगे plural से singular लाने के लिए तो अगर आपको नियम अच्छे से समझ में आ गए होंगे तो आपको नियमों को उल्टा करके plural से singular भी आसानी से लापाई होंगे तो चलिए अब इसके उत्तर discuss करते हैं तो पहला था counts तो अन्त में आ रहा है S और S के पहले W तो यह आपने देख के अन्त का S हटा दो तो इसका singular हो जाएगा काव फिर है बटफ्लाइट्स अन्त में इस आ रहा है और इस के पहले I आ रहा है तो याद कीजें कि हमने कहा था कि कोई भी शब्द के अन्त में Y आता है तो उसका plural बनाने के लिए हम Y को I से replace करते हैं और अन्त में इस लगा दे तो इसको देखके आपको याद आना ठीए यह लिए हम और फिर इस लिए हम को उल्टा करें तो I ES के बदले हम Y लगा देगे तो इसका singular हुआ Butterfly फिर आता है Boxes अब यहां अन्त में ES आ रहा है और उसके पहले X आ रहा है हमने कहा था X से अन्त होने वाले शब्दों का plural बना तो Boxes का Singular हो जाएगा Box फिर Kilos अन्त में S आ रहा है और उसके पहले O तो वापस नियम को उल्टा करेंगे तो इसका Singular हो जाएगा Kilos फिर Wulks अब यहां अन्त में ES आ रहा है और उसके पहले V आ रहा है तो याद कीजिए हमने कहा था जो शब्दों के अन्त में F आता है उन उनमें हम खुछ शब्दों में F को V से बदल देते हैं और अन्त में ES लगा देते हैं तो Wolf देखके आपको यह नियम याद आना चाहिए और इसका Singular हो जाएगा Wolf फिर Proofs तो इसमें S आ रहा है और पहले F आ रहा है तो मैंने आपको बताया था कि मैंने आपको एक List दी थी कि जो शब्दों के अन्त में F आ रहा है और उनमें F को V से Replace करना और पिर ES लगाना है ऐसा किन-किन शब्दों में करना उसकी List दी थी मैंने आपको और बाकी सब अन्त में सिर्फ S लगाना था तो यह उसी का उधारन है तो इसमें S हटा देंगे और बन जाएगा Proof और अन्त में Fireman तो याद कीजिए कि हमने जब लेखा था कि थोड़े ऐसे नाउंस होते हैं जिनका Plural बनाने के लिए मोविल चेंज करते हैं तो Man का Plural था Men तो यहां Fireman देखके आपको वो नियम याद आना चाहिए तो इसका Singular हो जाएगा Fireman तो चलिए आज का Lecture समाप्त हुआ हम आपको मिलेंगे एक अगले Lecture में एक नए वीडियो में धर्यवाद